नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल VR ASTROLOGY में। दोस्तों, धनतेरस का पावन त्यौहार आने वाला है, परंतु लोगों के मन में संशय बना हुआ है कि धनतेरस इस वर्ष 22 अक्टूबर को है या फिर 23 अक्टूबर को। इसका जवाब हम आपको इस वीडियो में देंगे और आपको धनतेरस के दिन किन वस्तुओं का खरीदी करना लाभकारी सिद्ध होगा, इस बारे में संपूर्ण चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो पूरा अवश्य देखिए, आपको जानकारी ज़रूर पसंद आएगी। सबसे पहले तो दोस्तों, हमें ये जान लेना चाहिए कि धनतेरस का त्यौहार क्यों मनाया जाता है। जब समुद्र मंथन हुआ था, उस दौरान धन्वंतरी भगवान अपने हाथ में अमृत कलश लेकर प्रकट हुए थे। मान्यता है कि भगवान धन्वंतरी विष्णु जी के अवतार माने जाते हैं। संसार में चिकित्सा विज्ञान के विस्तार और प्रसार के लिए ही भगवान विष्णु ने धन्वंतरी का अवतार लिया था। भगवान धन्वंतरी के प्रकट होने के उपलक्ष्य में ही धनतेरस का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन वस्तुओं का क्रय करना बहुत ही लाभकारी सिद्ध होता है। भगवान की पूजा आराधना करना आपके जीवन में सुख समृद्धि लाता है। तो आपको सबसे पहले ये जान लेना चाहिए कि धनतेरस 2022 में किस दिन है। अब देखिए दोस्तों, 22 अक्टूबर की शाम छः बजकर दो मिनट से कार्तिक त्रयोदशी तिथि लग जाएगी, जो कि 23 अक्टूबर की शाम छः बजकर तीन मिनट तक रहेगी। यानी हमें धनतेरस का त्यौहार 23 अक्टूबर को मनाना चाहिए। अब देखिए, मैं आपको कुछ मुहूर्तों की जानकारी देता हूँ। उन समय में अगर आप किसी भी वस्तुओं की खरीदी करते हैं तो आपके लिए शुभकारी रहेगा। तो 23 अक्टूबर की सुबह दस बजकर पंद्रह मिनट से बारह बजकर पंद्रह मिनट तक लाभ और अमृत का समय रहेगा। इस समय आप जो भी खरीदी करना चाहते हैं तो ये बहुत ही शुभ रहेगा, आपके जीवन में सुख समृद्धि लाने वाला रहेगा। इस समय आप खरीदी कर सकते हैं। इसके बाद दिन में दो बजे से लेकर तीन बजे तक भी बहुत ही शुभ मुहूर्त है, उस दौरान भी आप खरीदी कर सकते हैं। शाम को पाँच बजकर चौवालीस मिनट से छः बजकर तीन मिनट तक पूजा का समय रहेगा। उस दौरान आप भगवान धन्वंतरी की, गणपति जी की, माँ लक्ष्मी जी की और कुबेर जी की पूजा आराधना कर सकते हैं। इस समय एक विधि विधान से आपको पूजा करनी चाहिए, जिससे आपके जीवन में सुख समृद्धि बनी रहेगी। तो दोस्तों, ये जो मुहूर्त है, इस समय आपको ये सब कार्यकलाप करने चाहिए। अब हम बात करते हैं कि आपको धनतेरस के दिन कौन सी वस्तुओं की खरीदी करना शुभ रहेगा। सबसे पहले तो आपको धनतेरस की सुबह ही नमक की खरीदी करनी चाहिए। नमक को हमारे शास्त्रों में बहुत ही शुभ माना जाता है, बरकत के साथ जोड़कर देखा जाता है। धनतेरस के दिन से ही आपको पानी में नमक डालकर घर में पोछा लगाना चाहिए, जो कि आपको भाई दूज तक लगातार करना है। इससे आपके घर में सुख शांति और समृद्धि आएगी।
इसके बाद आपको दूसरी गणेश जी और लक्ष्मी जी की चांदी की प्रतिमा खरीदनी चाहिए। अगर आप में क्षमता है, आपको भगवान ने संपन्न बनाया है, तो निश्चित तौर पर गणेश जी और लक्ष्मी जी की चांदी की प्रतिमा आपको ज़रूर खरीदनी चाहिए और उनकी घर में स्थापना विधि विधान से करनी चाहिए, जिससे भी आपके घर में सुख शांति और समृद्धि आती है। अगर आप ये खरीदने में सक्षम नहीं हैं तो आप गणेश जी और माता लक्ष्मी जी के चांदी के सिक्के भी खरीद सकते हैं। इसके बाद आपको करना यह है कि एक पीले वस्त्र पर इनको स्थापित करके इनकी पूजा करनी है। इसके पूजा होने के बाद आप इन सिक्कों को आपके घर की तिजोरी में रख सकते हैं। ये उपाय आपके लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध रहेगा और आपके जीवन में धन संपत्ति का आगमन होता रहेगा। तो ये आप कर सकते हैं। इसके बाद आपको आपके घर में वस्त्र या फिर आभूषण आपकी बेटी या फिर अपनी पत्नी के लिए खरीदने चाहिए, क्योंकि बेटी और पत्नी को भी लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। जब धनतेरस के दिन इनके लिए आप वस्त्र आभूषण खरीदते हैं तो आपके घर में समृद्धि आती है। तो ये उपाय भी आपको ज़रूर करना चाहिए। इसके बाद आप घर में पीतल के बर्तन खरीद सकते हैं। पीतल के बर्तन खरीदना भी हमारे शास्त्रों में बहुत ही शुभ बताया गया है। एक तो इससे घर में सुख शांति समृद्धि आती है, दूसरी बात पीतल के बर्तन से बृहस्पति देव भी प्रसन्न होते हैं। तो निश्चित तौर पर आपको पीतल के बर्तन जरूर खरीदने चाहिए। इसके बाद आपको धनतेरस के दिन एक नई झाड़ू ज़रूर खरीदनी चाहिए, क्योंकि झाड़ू को भी माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। हमारे जीवन में सुख शांति समृद्धि लाने के लिए ज़रूर झाड़ू धनतेरस के दिन खरीदना चाहिए। ये जीवन में बहुत ही सुख शांति और समृद्धि लाने के लिए बहुत ही अच्छा उपाय बताया गया है, तो झाड़ू आप ज़रूर खरीदें। इसके बाद आपको धनतेरस के दिन ही मिट्टी के दीपक भी खरीदने चाहिए, क्योंकि इसी दिन से एक तरह से दीपावली की शुरुआत होती है और मिट्टी के दीपक खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। मिट्टी के दीपक आप ज़रूर खरीदें। इसके अलावा दोस्तों आपको धनतेरस के दिन एक चांदी का ग्लास भी खरीदना चाहिए और उस ग्लास से पानी पीने की आदत डालनी चाहिए। इससे आपके जीवन में बहुत ही सुख समृद्धि आती है। इसके बाद दोस्तों आपको आपके घर में एक चलायमान यंत्र ज़रूर खरीदना चाहिए, यानी इलेक्ट्रॉनिक आइटम की खरीदी भी आप इस दिन कर सकते हैं जो निरंतर चलता रहे, इस प्रकार का कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम आप खरीद सकते हैं। ये भी आपके जीवन में सुख शांति समृद्धि लाने के लिए बहुत ही अच्छा उपाय है। तो इस तरह आप अपनी क्षमता के अनुसार इन वस्तुओं की खरीदी धनतेरस के दिन कर सकते हैं। एक बात का विशेष ध्यान रखिए कि धनतेरस के दिन यानी 23 अक्टूबर को दिन में चार बजकर तीस मिनट से छः बजे तक राहु काल का समय रहेगा। तो इस डेढ़ घंटे में आपको विशेष सावधान रहना चाहिए। इस दौरान किसी भी चीज़ की खरीदी ना करें, नहीं तो आपको नुकसान उठाने पड़ सकते हैं। और जो हमने मुहूर्त बताए हैं उस समय आप खरीदी कर सकते हैं। आपके जीवन में माँ लक्ष्मी धन्वंतरी भगवान और गणपति जी की विशेष अनुकंपा आपको प्राप्त होगी। निश्चित तौर पर इस धनतेरस आपके जीवन में सुख समृद्धि आएगी। तो ये सब खरीदी आप ज़रूर करें और मुहूर्तों का विशेष ख्याल रखिए। तो दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। हमारे चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।